दोस्तों, कोई भी हम मकान बनाते हैं तो हम उसमें अपना बहुत पैसा लगा देते हैं और हम सोचते हैं कि हमारा मकान अच्छे से बन के तैयार हो जाए। लेकिन दोस्तों, यहाँ कुछ आपको ज़रूरी जानकारी नहीं होने की वजह से जो हमारे शटरिंग वाले मिस्त्री होते हैं या फिर हमारे पास कोई टेक्निकल नॉलेज नहीं होता है, तो हम उसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो नहीं जानते हैं, तो हम वो चीज़ ध्यान नहीं देते हैं, अपने साइट पे नहीं चेक करते हैं। और दोस्तों, उसी छोटी-छोटी गलतियों से मान लीजिए आपका कई बार होता क्या है कि छत में crack आ जाता है, छत ऊपर नीचे यानी अंडुलेशन हो जाता है, या फिर कई बार ऐसा होता है, कई कई बिल्डिंगों में सुना गया है कि वहाँ का छत गिरने का कारण बन जाता है। तो यहाँ इस वीडियो में आपको मैं दो से तीन पॉइंट बताऊंगा जो आपको अपने छत कास्टिंग से पहले, ढलाई से पहले ज़रूर चेक कर लेनी है। सबसे पहला मैं आपको यहाँ जो दिखा रहा हूँ, आप जब भी अपना पिलर यानी जो आप कॉलम खड़े करते हैं तो आप जो भी कॉलम का अलाइनमेंट है, आप नीचे यहाँ देख रहे हैं कॉलम वहाँ नौ बाई बारह का बनाया गया है, लेकिन वहाँ जब आप ऊपर आ रहे हैं जैसे जैसे यहाँ तीन पार्ट में कॉलम को ढाला गया है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो नीचे का आप शेप देख रहे हैं और ऊपर जो कॉलम जा रहा है अब यहाँ से पतला होते गया है, यहाँ जितने भी फिर ऊपर जाके आप देख सकते हैं और पतला हो गया है। तो ये जो भी हम कॉलम का पार्ट बाय पार्ट कास्टिंग कराते हैं उसका आपको प्रॉपर साहुल सूत से जो भी हमें ढलाई करनी है वो एक बराबर अच्छे से जाना चाहिए। और कॉलम अगर हम दो बार में ढलाई कर रहे हैं तो वहाँ हमें सीयर की जो हम अगर एक पार्ट ढलाई करते हैं तो फिर हमें उसमें कुछ रफ सरफेस करके या थोड़ा सा गड्ढा छोड़ देना चाहिए ताकि हम दोबारा से उस कॉलम को ढालें तो उसमें हमारा कॉलम अच्छे से एंकरिंग कर लें, यानी कि बॉन्डिंग बना लें। आप प्लेन सरफेस छोड़ देते हैं तो वहाँ से क्या होता है कि कॉलम वो दो पार्ट में बढ़ जाता है। जैसा आप यहाँ वीडियो में भी देख रहे हैं कि कैसे यह तीन पार्ट में कॉलम को ढाला गया है और ये आपस में यहाँ पे एक दूसरे से मतलब इसका साइज कम होते गया है। तो वहाँ एक तो वैसे ही वो लोड को प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेगा और कोई भी आपका फोर्स पड़ेगा, अर्थक्वेक आ जाएगा या ज़मीन की सेटलमेंट होगी तो वहाँ से कॉलम टूटने का चांस बनता है। दूसरी सबसे बड़ी मिस्टेक हमारे शटरिंग लगाते टाइम में की जाती है कि जो भी प्रॉप्स हम यूज करते हैं, यानी कि जो बल्ली यूज की जाती है दोस्तों, कोई भी बल्ली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वर्टिकल नहीं लगाया गया, यानी एकदम सीधी आपको बल्ली लगानी होती है। और जब भी आप बल्ली लगाएं तो उसके नीचे आपको एकदम वो देख चेक करना चाहिए कि वो एकदम टाइट बल्ली लगा है कि नहीं। साइड पे जैसा आप देखते हैं कि उसके नीचे प्लैंक्स लगा दिया जाता है, ईंट लगा दी जाती है और फिर उस बल्ली को टाइट किया जाता है। बहुत केस में ऐसा देखा जाता है कि वहाँ से बल्ली झूलती रहती है। तो जब भी आप कास्टिंग करें, कास्टिंग से ढलाई करने से पहले आपको सारी बल्लियाँ चेक कर लेनी है कि वो एकदम टाइट फिक्स है कि नहीं। और कोशिश ये करें कि जितनी आपकी हाइट की यहाँ पे बल्ली लगानी है, यानी छत तक दस फीट का है, बारह फीट का है, तो आपको एक ही पीस में वो बल्ली पूरा नीचे तक फिक्स हो जाए। जैसे यहाँ वीडियो में आप देख रहे हैं कि जितनी भी यहाँ अधिकतर बल्ली आपको दिखाई दे रही है, सब में यहाँ दो बल्ली या फिर यहाँ पे आप प्लाई वो लकड़ी के फट्टे देख रहे हैं, उसको नीचे से वहाँ पे जोड़ के तब उसको सपोर्ट दिया गया है। होता क्या है कि जब आप स्लैब पे बड़ा स्लैब ढालते हैं, उस पर सरिया बांधते हैं, फिर उस पर रोड़ी डालते हैं यानी ढलाई करते हैं, लोग उस पर आते जाते हैं, मशीन चलती है, तो उस पर बहुत लोड पड़ता है। तो लोड पड़ने की वजह से वहाँ से बल्ली टूट सकती है, आपका ईंट या फिर प्लैंक जो नीचे आप सपोर्ट के लिए लगाते हैं वो वहाँ से हट सकता है। तो उस केस में वहाँ से आपका छत नीचे टूट के गिर सकता है, या फिर वहाँ से छत में बहुत सारे क्या होता है कि सेटलमेंट वहाँ से हो जाता है, ज़मीन या बैठ जाती है, तो वहाँ पे छत में crack आने लगता है। जैसे आप देखे होंगे आपके कुछ दिन बाद भी छत में crack छोटे-छोटे आने लगते हैं। उसके बाद होता क्या है कि वहाँ पे अंडुलेशन भी होता है, यानी छत आपका ऊपर नीचे हो सकता है, एक बराबर छत निकल के नहीं आता है। तो दोस्तों जब भी आप अपना shuttering करें तो आप कोशिश ये करें कि जितनी भी आपकी हाइट है एक ही बल्ली में आपको ऊपर से नीचे तक उसको एकदम मजबूती से लगाया जाए और उसको ढलाई से पहले ज़रूर एक बार दो बार चेक कर लेनी चाहिए। तीसरा जो सबसे बड़ा मिस्टेक यहाँ पे ये किया जाता है कि हम सबसे बड़ा कन्फ्यूजन में ये रहते हैं कि हमें उस shuttering को खोलना कब है। अगर आप जल्दी shuttering को खोल देते हैं, अब वहाँ पे आपका अभी मान लीजिए कि गर्मी का मौसम है, ठंडी का मौसम है, कितना टेम्परेचर है, उस हिसाब से ये फैक्टर डिपेंड करता है कि आपको shuttering कब खोलना है। अब मैं यहाँ कोई थंब रूल की बात नहीं करूँगा, यहाँ मैं I S standard code जो हमारा four five six two thousand होता है उसके हिसाब से मैं बता दूँ। यहाँ पे टेक्निकली चीज़ बता रहा हूँ, ये आपको ज़रूर जान लेनी चाहिए। यहाँ मैं बात करूँगा कि सबसे पहले जो आप column बीम जो भी आप वर्टिकल मेंबर है उसका जो shuttering है, उसका फॉर्म वर्क, वो आप 16 से 24 घंटा के अंदर खोल सकते हैं और फिर उसको अच्छे से आपको क्यूरिंग करनी है। वहीं अगर आपको छत की जो बल्ली होती है, अगर आपका छत का अगर एक रूम का अगर साइज आपका साढ़े चार मीटर तक है तो वो आप सात दिन में उसकी बल्ली खोल सकते हैं। और अगर साढ़े चार मीटर से ज़्यादा है तो आपको कम से कम वहाँ पे चौदह दिन के बाद ही बल्ली खोलनी चाहिए, यहाँ वहाँ की प्रॉप्स हटानी चाहिए। और ये फैक्टर डिपेंड करता है आपके टेम्परेचर पे, यानी कि मौसम कैसा है। अगर 18 डिग्री से कम टेम्परेचर है तो आपको 14 दिन तो ज़रूर वेट करना चाहिए, यानी ठंड के मौसम में। नॉर्मल टेम्परेचर में आप 7 से 10 दिन में वहाँ से बल्ली हटा सकते हैं। और जो आपका अगर छत बड़ा है, अगर साढ़े चार मीटर से ज़्यादा स्पैन का है, तो आपको कम से कम 14 दिन तो ज़रूर वेट कर लेनी चाहिए। वहीं दोस्तों अब बता दूं कि जो बीम के नीचे का प्रॉप्स जो बल्ली होता है वो आपको कम से कम 14 दिन तक ज़रूर छोड़नी चाहिए, और ये भी नॉर्मल टेम्परेचर में। अगर वहीं सर्दी का मौसम है, विंटर सीजन है, तो आपको कम से कम वहाँ पे 21 से 28 दिन बाद ही बल्ली हटानी चाहिए। और दोस्तों ये भी ध्यान रखना चाहिए कि जो हमारा बीम है अगर वो छः छः मीटर तक का स्पैन है तब वहाँ से आप अपना बल्ली 14 दिन में हटा सकते हैं। वहीं अगर बीम बड़ा है और वो करीब छः मीटर से ज़्यादा स्पैन का है तो आपको कम से कम 21 से 28 दिन बाद ही वहाँ से बल्ली हटानी चाहिए। और जो भी आप बीम का या फिर स्लैब का जब भी आप shuttering वहाँ पे खोलें तो आपको क्यूरिंग उसमें अच्छे से तराई कम से कम सात दिन तक करनी चाहिए। और छत के ऊपर आपको वाटर की पॉन्डिंग यानी जो पानी लगाया जाता है वो आपको कम से कम 10 से 12 दिन या हफ्ता दिन तो ज़रूर लगानी चाहिए।